नमस्कार दोस्तों, Stock Market Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोटल तीन स्टॉक्स के बारे में, और ये तीनों स्टॉक्स आपको एक अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पर मिल रहे हैं, जो एट प्रेजेंट देखा जाए तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट के डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेलेबल हैं। जी हाँ दोस्तों, तीनों ही मिड कैप कैटेगरी की कंपनी है और फंडामेंटली मैं हमेशा ही आपके सामने बढ़िया क्वालिटी के ही स्टॉक्स को कवर करता हूँ, ये आपको भली भांति ज्ञात हो। जी हाँ दोस्तों, तो आज की वीडियो में भी ऐसे तीन क्वालिटी स्टॉक्स की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट क्वालिटी स्टॉक्स की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। और साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर बनाए रखिएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली कंपनी जिसका नाम है मुथूट फाइनेंस, जो इंडिया की एक लीडिंग गोल्ड फाइनेंशियर है, जिसके एसेट्स अंडर मैनेजमेंट को देखें तो तकरीबन 50,000 करोड़ से ज़्यादा का है। अक्रॉस इंडिया कंपनी के टोटल 4,617 गोल्ड लेंडिंग ब्रांचेस हैं इंडिया में। और इसके साथ ही कंपनी अदर फाइनेंशियल सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है वेरियस सेगमेंट में। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी के बिजनेस को देखा जाए तो कंपनी हाउसिंग और माइक्रो फाइनेंस, व्हीकल फाइनेंस और इसी के साथ हेल्थ केयर, इंश्योरेंस और भी अन्य कई सेक्टर में काम करती है अपनी सब्सिडरीज के थ्रू। तो दोस्तों एट प्रेजेंट ये कंपनी यानी कि मुथूट फाइनेंस एक मिड कैप कंपनी है जिसकी market cap at present 42,000 crore की है। आप करंट प्राइस देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस पर मौजूद है अपने 52 वीक हाई से। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं 1038 के करंट प्राइस पर ट्रेड कर रही है कंपनी। 52 वीक हाई आप देखेंगे तो 1723 का नज़र आता है, यानी कि तकरीबन 40% के डिस्काउंटेड पर ये शेयर ट्रेड कर रहा है। जिसकी पी भी आप देख सकते हैं तो 10.5 का पी नज़र आता है और वहीं इंडस्ट्री का पी 26 का है। जी हाँ दोस्तों, तो कंपनी एट प्रेजेंट एक अंडर वैल्यूड भाव पर मिल रही है, जहां इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू देखेंगे तो ग्यारह सौ तैंतीस रुपये की है और एट प्रेजेंट शेयर का प्राइस उससे भी कम पर ट्रेड कर रहा है। और फाइनेंशियली आपको बता दूं तो कि कंपनी में कोई भी दिक्कत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मुथूट फाइनेंस का बिजनेस तो बहुत ही बढ़िया है। वहीं कंपनी के रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड भी आप देखेंगे तो 14% का नज़र आएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख सकते हैं 24% की है। और सबसे एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट कि इस स्टॉक का आप ओपीएम देख सकते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जिसका 83% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। जी हाँ दोस्तों, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जितना अधिक होता है कंपनी की प्रॉफिट उतनी ज़्यादा सेव होती है।
तो ये 83% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है इस कंपनी का। तो ये सबसे यूनिक पॉइंट है इस कंपनी के लिए, जिसमें कंपनी अगर सौ रुपये का भी सेल्स करती है, जिसमें से तिरासी रुपये कंपनी बचता है कंपनी को। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये भी ध्यान में रखिए, मुथूट फाइनेंस का ओपीएम भी बहुत ज़्यादा है, तो ये भी एक सॉलिड पॉइंट है। वहीं कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी भी देख सकते हैं, लगातार इनकी रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले 10 सालों में 24% की रही, पिछले 5 सालों में 25%, 3 सालों का आरओई देखेंगे तो 26% का नज़र आता है और लास्ट ईयर में भी 24% की है। यानी कंपनी का आरओई एट प्रेजेंट 20 से 25% का देखने को मिलता है। वहीं इस कंपनी में शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देखेंगे तो एफ आईज़ और डी आईज़ की हिस्सेदारी भी ज़बरदस्त है। देख सकते हैं एफ आईज़ इस समय 10.96% से होल्ड किए हुए हैं, वहीं डी आईज़ 10.48% से, और प्रमोटर्स की होल्डिंग भी बहुत ही शानदार है, 73.37% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है और मात्र पब्लिक के पास 5.20% का हिस्सा पब्लिक में है। तो मुथूट फाइनेंस में एक लॉन्ग टर्म का नज़रिया रख के चलते हैं तो बेहिचक आप जा सकते हैं। कंपनी के फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल बहुत ही सॉलिड हैं और साथ ही इस कंपनी का बिजनेस भी बहुत बढ़िया है। जी हाँ दोस्तों, अगर लॉन्ग टर्म में जो भी निवेश करना चाहते हैं तो एट प्रेजेंट इस स्टॉक को खरीदारी करके चल सकते हैं। तो दोस्तों आज जो भी कंपनी बताने जा रहा हूँ उसमें आप बिंदास कितना भी अमाउंट निवेश करके चल सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म की होल्डिंग रखना, मिनिमम 10 साल की होल्डिंग इन सभी स्टॉक्स में आप करके चलिए। चाहे तो आप 15 साल 20 साल की भी होल्डिंग कर सकते हैं। जितना ज़्यादा होल्डिंग करेंगे उतना ज़्यादा आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छे Multibagger रिटर्न आपको बनाकर मिल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कंपनी की, तो उसका नाम है दीपक नाइट्राइट, जो एट प्रेजेंट देखा जाए तो 1800 के प्राइस पर ट्रेड कर रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, पिछले लास्ट टू लास्ट सेशंस में इस कंपनी में 6% की तेज़ी देखने को मिली थी और इसकी 52 वीक हाई आप देखेंगे तो 3020 रुपये का है। यानी कि आप देख सकते हैं एट प्रेजेंट भी स्टॉक अपने 52 वीक हाई से 40% के डिस्काउंटेड प्राइस पर ही ट्रेड कर रही है, जो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप एक लॉन्ग टर्म निवेशक हो तो। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के बिजनेस की बात करें तो दीपक नाइट्राइट एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर है जो ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फाइन और स्पेशलिटी केमिकल्स में डील करती है, जो वेरियस इंडस्ट्रीज़ में इनके प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं like paints, cosmetics, polymers, pharmaceutical, agrochemical, petrochemical, वहीं थिनर्स बनाने में और प्लाई इंडस्ट्रीज़ में भी यूज़ किए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, वहीं कंपनी के मार्केट पोजीशन को देखते हैं तो कुछ स्पेशलिटी सेगमेंट में इस कंपनी का 70% का भी मार्केट शेयर है। तो लॉन्ग टर्म में दीपक नाइट्राइट जैसी कंपनी आपको कंसिस्टेंटली एक अच्छे रिटर्न बनाकर देती आई है और आगे भी देती रहेगी। एट प्रेजेंट इस कंपनी का मार्केट कैप 24 से पच्चीस हज़ार करोड़ का है, यानी कि कंपनी एक मिड कैप कंपनी है। फिलहाल स्टॉक का प्राइस एक फेयर वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है। स्टॉक का पी देखें तो 23 के पी पर नज़र आ रहा है, वहीं इंडस्ट्री का पी भी ऑलमोस्ट 23 का ही है।
जी हाँ दोस्तों, कंपनी के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देख सकते हैं 44.5% की है। वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी भी देख सकते हैं 37% की है। और एक लो डेप्ट कंपनी है, मात्र 315 करोड़ की डेप्ट है कंपनी पर, जबकि रिजर्व इससे 10 गुना ज़्यादा कंपनी के पास रिजर्व है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी में सेल्स ग्रोथ भी देख सकते हैं 56% की सेल्स ग्रोथ नज़र आती है एंड वहीं प्रॉफिट ग्रोथ 37% की। और वहीं दोस्तों कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी देख सकते हैं तो 20 से 30% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का रहा है लगातार, तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिसको भी एक हाई CAGR रिटर्न चाहिए वो डेफिनेटली दीपक नाइट्राइट इस कंपनी के साथ जा सकता है। लॉन्ग टर्म में इस कंपनी ने तकरीबन 60% के एवरेज CAGR से कंपनी का रिटर्न रहा है पिछले 10 सालों में। और वहीं 5 सालों में भी देख सकते हैं तो 61% है। पिछले 3 सालों में इस कंपनी में रिटर्न देखा जाए तो 88% की रिटर्न एवरेज रही है हर साल। जी हाँ फ्रेंड्स, तो एट प्रेजेंट सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रही है दीपक नाइट्राइट। इसकी सेल्स ग्रोथ भी आप देख सकते हैं, कंसिस्टेंटली इस कंपनी में एक अच्छी सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है लगातार। देखा जाए तो पिछले 3 सालों में 36% रही है, पिछले 5 सालों में 38% एंड ट्रेलिंग 12 मंथ में 56% की सेल्स ग्रोथ देखने को मिलती है। वहीं कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हैं तो पिछले 5 सालों में 87% की थी, लास्ट 3 इयर्स में 82% एंड ट्रेलिंग 12 मंथ में 37% की देखने मिलती है। कंपनी का ROE भी देख सकते हैं 30 से 40% का है, जो कि बहुत ही शानदार देखा जाएगा। वहीं इस स्टॉक में प्रमोटर्स की होल्डिंग भी देख सकते हैं तो 45.72% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है। और एफ आईज़ और डी आईज़ भी देख सकते हैं 9% की एफ आईज़ की होल्डिंग है लगभग, और वहीं डी आईज़ 10.72% से होल्ड किए बैठे हैं। तो दोस्तों एक हाई CAGR रिटर्न वाली कंपनी दीपक नाइट्राइट, जिसको मैं हमेशा ही कहता हूँ, और एट प्रेजेंट तो ये स्टॉक बहुत ही अच्छे दाम पर ट्रेड कर रही है, तो डेफिनेटली इस स्टॉक में बाइंग करके चल सकते हैं। और दोस्तों जितना ज़्यादा आप दीपक नाइट्राइट जैसे स्टॉक को टाइम देंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी वेल्थ भी कई गुना मल्टीप्लाई होकर आपको मिलेगी। और वहीं बात करते हैं हमारे अगले स्टॉक की, तो उसका नाम है एस्ट्रल पॉलीटेक्निक, जो 1996 में कंपनी एस्टेब्लिश्ड हुई है। और इस कंपनी के बिजनेस को तो आप भली भांति जानते ही होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी का जो मेन बिजनेस है वो पाइपिंग डिवीज़न से और अधेसिव सेगमेंट से आता है, जहां इनकी रेवेन्यू को देखा जाए तो 77% की रेवेन्यू पाइपिंग डिवीज़न से आती है एंड 23% की रेवेन्यू अधेसिव से। और एट प्रेजेंट एक मिड कैप कंपनी है एस्ट्रल लिमिटेड, जिसकी मार्केट कैप तकरीबन 35,200 करोड़ के आसपास है और करंट प्राइस देखा जाए तो 1753 के प्राइस पर ट्रेड कर रही है। 52 वीक हाई आप देखेंगे तो पच्चीस सौ पच्चीस रुपये का है, यानी कि फ़िलहाल स्टॉक 30% के डिस्काउंटेड प्राइस पर चल रहा है अपने 52 वीक हाई से। जी हाँ फ्रेंड्स, स्टॉक का पी देखेंगे तो 72.8 का है एंड वहीं इंडस्ट्री का पी है 31.6 की। कंपनी की आर ओ सी, आर ओ ई देख सकते हैं, 30% की आर ओ सी है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी है 23% के अराउंड। एक लो डेप्ट कंपनी है, मात्र 98.3 करोड़ की डेप्ट है कंपनी पर।
और वहीं रिजर्व देख सकते हैं तो तेईस सौ सोलह करोड़ की रिजर्व कंपनी के पास अच्छी खासी रिजर्व मेंटेन करके चल रही है। कंपनी की सेल्स ग्रोथ भी बढ़िया है, देख सकते हैं thirty eight point three percent की सेल्स ग्रोथ है एंड प्रॉफिट ग्रोथ 20.6% की। वहीं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी आप देख सकते हैं तो फिलहाल प्रमोटर्स की होल्डिंग 55.73% से कई क्वार्टर से एक स्टैगनेंट होल्डिंग बनाए हुए हैं प्रमोटर्स एंड वहीं एफ की होल्डिंग 16.07% की है और डी की होल्डिंग 13.60% से। पब्लिक के पास जो होल्डिंग है 14.60% की पब्लिक के पास होल्डिंग है। तो दोस्तों ये तीनों ही कंपनियां इस समय बहुत ही सस्ते दाम पर मिल रही है और ऐसा नहीं है कि इसके आगे गिरावट नहीं होगी। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी अभी इस समय भी आप इसमें ख़रीदारी करके चल सकते हैं और फर्दर गिरावट होने पर तो डेफिनेटली आप एसआईपी मोड में इन स्टॉक्स में बाय करके चलते रहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, ये तीनों ही स्टॉक्स दीपक नाइट्राइट, एस्ट्रल पॉलिटेक्निक और मुथूट फाइनेंस अपने सेक्टर में भी एक तरह से लीडर मानी जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो तीनों स्टॉक्स को अपने रडार पर रखिएगा और हमेशा ही इसमें एसआईपी मोड में बाय करके चलिए और जितना ज़्यादा आप होल्ड करेंगे उतने ही आपके रिटर्न भी मल्टीप्लाई होते चलेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो लॉन्ग टर्म में ये तीनों स्टॉक्स को बेहिचक अपने पोर्टफोलियो में रखिएगा। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर इन्फॉर्मेटिव लगी हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर बनाइएगा और साथ ही चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर हिट कीजिए ताकि लेटेस्ट क्वालिटी स्टॉक्स की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।